राजपुरोहित के साथ दमियंती कुंडिनपुर पहुँची, लोगों ने सुना और वे दोड़े आये, अपनी धर्ती की लाडली को उन्होंने अपनी अपलक पलकों में बिठा लिया, शोक से स्यामल महराज भीम की राज महल में आनंद का उजाला प्रभात उतराया, दमियंती ने माता पिता के चरणों में प्रणाम किया, महराज भीम ने गदगद भाव से उसे उपर उठा लिया, महराणी पुश्पावती ने उसे चाती से चिपका लिया, भाव विहलता के कारण दोनों तरफ से भाशा मूप थी, भाशा का काम भावों ने किया, माता-पिता और पुत्री के चहरे पर उतरते चड़ते भावों ने कुछ ही क्षण में इतना कुछ कह दिया जो भावों के द्वारा ही कहा जा सकता था और भाशा के द्वारा घंटों में भी नहीं कहा जा सकता था जो कुछ शेश बचा था, वह सजल नैनों ने कह दिया, बड़ा करुना में द्रश्य था वह, जिसने भी उस द्रश्य को देखा, वह उस भावधारा में बह गया देखते देखते हजारों हजारों नैनों में सावन उमड़ाया, माता पिता से अलग होते ही सक्यों ने उसे घेर लिया वे बोली, बहन तुम बहुत दुबली पतली हो गई हो, लगता है मार्ग में खाने को बहुत कम, नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है बीच में काटते ही दमियंती बोली, खाने पीनी को मिलता ही था, ग्रामीन और आदिवासी लोग बहुत सहरदय होते हैं, वे अतीथी को देवता समझते हैं, और वे उसके सत्कार में अपने पलक पावडे बिछा देते हैं रोटी पानी तो बहुत छोटी बात है, वे तो अतीथी को दिल में देते हैं जगे, मेरे वानस को बहुत प्रभावित किया हैं, उनके व्यवार नहीं तो फिर क्या हुआ, एक सहेली ने पूछा, दम्यनती उत्तर देती, उससे पुर्व ही एक अन्य सहेली बोल उठी, लगता है जीजा जी की सेवा करते करते हमारी रानी सहेली ठक गई है, तपाक से उसकी बात काटते हुए तीसरी सहेली बोली, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं ह हमारी सकी इतनी कमजोर नहीं है, लगता है जीजा जी ने भरपूर प्यार दिया है, और उस प्यार में ही ये दुबली पतली हो गई है, अरे, हम तो अपनी बातों में ये पूछना ही बूल गए कि जीजा जी कहा है और उनकी तबियत कैसी है, सक्यों का समवाद सुन, दम्य पर मेरे भाग्य को यह कहां मनजूर था, मैं मज, वे मुझे वनवासी जीवन की प्रतम रात्री में ही छोड़ कर चले गए, अब तक उनका कोई समवाद नहीं, मेरे लिए सब कुछ अक्यात, अक्यात, कहते कहते दम्यंती भावो द्वेलित हो गई, उसकी आखें नम हो वह यहां आकर मौम बन गई, दम्यंती के मुख महराज नल के वनगमन का राज सारा प्रसंग सुनकर महरानी पुष्पावती बहुत दुखी हुई, और महराज भीम भी अत्यंत समवेदित हुए, बेटी के मिलने से जो अपार हर्ष का सागर उनके दिल में कलोलित होने लग था, वह एक बार के लिए सुग गया, खोच का तुवितिय चरन आरंभ हुआ, रिप भीम अन्याने सभी कारियों को गौन कर युद्धिस्तर पर इस कारे में जुट गए और दूर दूर तक कुचारों का जाल बिचा दिया, गाउं गाउं नगर नगर अनुचर भीचे गए राज्य का चप्पा चप्पा चान डाला गया, पर कहीं भी नल के बारे में कोई शुराग नहीं मिला, इस स्थिति में रपती भीम का चिंतित होना स्वभाविक था सुनसुमारपुर्ग का वर्णिक निदेशा नुसार पुन्य माराज भीम के शुरी चर्णों में उपस्तित हुआ, माराज ने अपने रप चतुर राजपुरोहित को उसके साथ विदा कर दिया राजपुरोहित के साथ उन्होंने सुनसुमारपुर के अधिशास्ता माराजा दधीपन के लिए एक संदेश भी बेजा पुरोहित ची संदेश लेकर नरेश दधीपन के दरबार में उपस्तित हुए शिष्ट अभिवादन करते हुए उन्होंने संदेश पत्र राजा को भेट किया महराज दधीपण ने संदेश पत्र खोल कर पढ़ना शुरू किया तो सहसा उन्हें अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ संदेश में दम्यंती के पुनर स्वयमवर की सूचना ने उनके मन को अनिक प्रकार की हलचलों से भर दिया था विस्ट में जिग्यासा, संदेः, आशा, निराशा, विश्वास आधी अनिक प्रकार के भाव एक के बाद एक उनके चेहरे पर चड़ने उतरने लगे राजपुरोहित से पूचा, पंडित प्रवर, महराज भीम ने यह क्या सोचा, दम्यंती का पुनर स्वयमवर क्यों? राजपुरोहित ने बड़े ही मनोवैग्यानिक धंग से कहा, महराज, आपके मन में ऐसा प्रश्ण पैदा होना स्वभाविक ही है, पर आप ही बताएं क्या किया जाए, परिस्तितियों ने महराज भीम को इस अप्रियन निर्ने लेने के लिए मजबूर कर दिया है महराज नल को वनवासी हुए एक युग बीत रहा है, पूरा एक युग, उन्होंने उसे खोजने में कोई कसर नहीं रखी, पर अब तक उनके बारे में कोई सूचना समवाद नहीं है क्या यह निर्ने दम्यंती की राय से लिया गया है? दधीपर्ण ने हैरानी सके स्वर में पूछा इसमें दम्यंती की राय की क्या पेक्षा थी? और इस विशय में वह राय देती भी क्या? यह तो महराज की सोचने का विशय था और उन्होंने जैसा उचित समझा वैसा निर्णय ले लिया राजपुरोहित ने कहा लेकिन दम्यन्ति को यह स्विकार कैसे होगा वह तो सती है उसी भावधारा में दधीपन बोले उसे महराज का यह निर्णय स्विकार करना ही होगा आखिर मातापिता की आग्या को शिरोधार्य करने से बढ़ कर संतान के लिए और कौन सा शील है फिर वह कोई ना समझ तो नहीं है जो मातापिता की परिस्थिति को ना समझे इस तरुन अवस्था में उसके यह घर में रहने से मातापिता के सामने बहुत दूइधा जनक स्थि पैदा हो गई है इस्तत्य से वह अर्णविक्य नहीं है राचपुरोहित ने अपनी डंग से बात को संजोते हुए कहा लेकिन एक बात मेरी समझ से बाहर है संदेश पत्र के अनुसार स्वैमबर कल ही है और कुंडिन पुर्शेत्रिये द्रिष्टी से यहां से इतना दूर ह कि वहां कल तक पहुँचना कठिन ही नहीं अपितु असंभव भी है ऐसी स्थिती में मुझे स्वैमबर की सुचना देने का क्या मतलब रह जाता है तदिपन की हैरानी चर्मोत कर्श पर थी राजन आपका कठन बिलकुल यतार्थ है पर इसमें महराज भीम का कोई दोश नहीं है उन्होंने तो मुझे संदेश पत्र लेकर ठीक समय पर ही रवाना कर दिया था पर मैं मार्ग में अस्वस्थ हो गया था इस कारण आपके श्रीचर्णों में उपस्तित होने में मुझे तीन दिन का विलंब हो गया इस असुईधा के लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ पर जो कुछ हुआ सो हुआ अब आगे की सोचे मेरा आत्मविश्वास कहता है कि आप जैसे तैसे वहाँ ठीक समय तक पहुँच ही जाएंगे संकल्प के धनी और उद्यमी व्यक्ति के वह मन में जो ठान लेता है वो कर गुजरता है अस्तु मैं चलता हूँ आप शिग्रता करें दम्यंति को प्रात करने की कल्पना मात्र से ही भुपाल दधीपन का मन तरंगित हो गया तन भावात्मक उद्वेक से रोमांचित हो गया वे स्वयंबर वंडप में दम्यंति का र अनाने की रंगीली भावना थी आच अनायस ही उसे पुनर स्वयंबर की में आमंत्रन पा उनकी सुप्त मनो भावना जाग उठी